क्वेश्चन नंबर सात में दिया गया है कॉट थीटा बराबर सात बटा आठ है, ठीक है? कॉट थीटा बराबर सात बटा आठ और कॉट बराबर क्या होता है? कॉट बराबर जो होता है आधार बटा लंब होता है, ठीक है? आधार बटा लंब होता है। तो आधार यहाँ पर कितना है? सात है और लंब कितना है? आठ है, ठीक है? लंब बराबर आठ है। यहाँ तक की बात क्लियर है? चलिए अब आगे। यहाँ पर आपको ये सबसे पहले निकालना होगा कि ये हमारा कर्ण कितना होगा, ठीक है? तो ये कर्ण निकालने के लिए सूत्र बताया गया है कि क्या होता है, रूट के अंदर लंब स्क्वायर और प्लस का आधार स्क्वायर, ठीक है? लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो लंब के स्थान पे कितना रखें? आठ का स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर आधार के स्थान पर, ठीक है? और इसका स्क्वायर निकालेंगे, आठ का स्क्वायर होता है चौसठ और इसका स्क्वायर होता है उनचास। तो इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? एक सौ तेरह आ जाएगा। रूट के अंदर कितना? एक सौ तेरह। ये हमारा क्या है? कर्ण है। तो कर्ण के स्थान पे हम कितना रखेंगे? रूट के अंदर एक सौ तेरह। अब हम सॉल्व करते हैं यहाँ पर जो हमें निकालना है। सबसे पहले तो हमें ये पहला क्वेश्चन यहाँ पर कहा गया वन प्लस साइन थीटा और one minus sine theta upon one plus cos theta one minus sine theta, इसका हमें मान बताना है, ठीक है, मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम पहला वाला हल कर रहे हैं। तो इसको हम और क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर a plus b a minus b type का है, तो यहाँ पर ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ठीक है, माइनस का बी स्क्वायर बटा यहाँ पर भी वही है a plus b a minus b type का है, तो यहाँ पर ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर ऐसा हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वन आया माइनस ये साइन थीटा, साइन थीटा के स्थान पे हम क्या रखेंगे, यहाँ से निकालेंगे साइन थीटा। साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा कर्ण होता है, लंब बटा कर्ण होता है। तो यहाँ पर आठ बटा रूट के अंदर कितना, एक सौ तेरह का स्क्वायर रखेंगे, पूरे का बटा यहाँ पर वन माइनस कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटा कर्ण होता है, आधार बटा कर्ण होता है। तो आधार के स्थान पर रखेंगे सात और यहाँ पर रूट में एक सौ तेरह पूरे का स्क्वायर। अब इसी को हमें सिंप्लीफाई करना है, तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर वन माइनस आठ का स्क्वायर होता है चौसठ और बटा ये हो, रूट का स्क्वायर होता है तो रूट यही हट जाता है, यही संख्या लिखा जाता है। और पूरे का बटा वन माइनस सात का स्क्वायर होता है उनचास और बटा यहाँ पर रूट का स्क्वायर होता है, रूट हटेगा यहाँ से सिर्फ एक सौ तेरह लिखेंगे। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पर इसके हम बगल में ही करें, यहाँ पर इसका गुणा इसमें होगा तो यहाँ पर आएगा एक सौ तेरह माइनस जिसके बटे वाले में होता है संख्या उसको हम नहीं लिखते, सिर्फ यही ऊपर वाली संख्या ऐसे लिख देते हैं और कुछ भी नहीं किया जाता। पूरे बटा कितना एक सौ तेरह, इसका गुणा इसमें किया गया तो एक सौ तेरह माइनस चौसठ बटा एक सौ तेरह और पूरे का बटा यहाँ पर इसी तरीके से यहाँ पर भी करेंगे एक सौ तेरह माइनस उनचास बटा एक सौ तेरह, ठीक है। यहाँ से दूसरा लाइन और चौथा लाइन कटता है पूरे बटे वाले में, पहला लाइन, दूसरा लाइन, तीसरा लाइन, चौथा लाइन, दूसरा लाइन और चौथा लाइन कटता है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आएगा, घटाएंगे तो कितना यहाँ पर आ जाएगा उनचास और ये घटाएँगे तो आएगा ये कितना, चौसठ, ठीक है। तो यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आया आपको समझ में? चलिए अब इसका दूसरा पार्ट भी हल करते हैं। यहाँ पर दूसरे पार्ट में हमें क्या निकालना है, कॉट स्क्वायर थीटा निकालना है, कॉट स्क्वायर थीटा। तो इसको हम यहाँ पर कॉट थीटा का मान हमें क्वेश्चन में ही दिया गया था, कितना, सात बटा आठ दिया गया था। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सात बटा आठ का स्क्वायर कर देंगे। सात का स्क्वायर कितना होता है, उनचास होता है, और आठ का स्क्वायर कितना होता है, चौसठ होता है। ये सभी को पता है। तो यही इसका क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। तो आप इस, इसे अपने कॉपी में अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए।